30,000 रुपए का ब्याज चुका नहीं पा रहे थे, इसलिए उस व्यक्ति ने अजनार नदी में उतरकर पुल के नीचे फांसी का फंदा चूम लिया और हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया। ये कहानी राजगढ़ जिले के ब्यावरा की है और यकीन मानिए सर, ये कहानी आपने पूरी सुन ली ना तो आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। 30,000 रुपए का ब्याज इतना भर दिया आदमी ने कि आदमी परेशान हो गया। परेशान इतना हो गया कि हमेशा हमेशा के लिए खत्म ही हो गया, आत्महत्या कर ली। ये कहानी जो है ये राम गोपाल मेवाड़े जी की है, जो कि ब्यावरा में रहने वाले थे। उम्र उनकी 65 साल थी, पेशे से शिक्षक थे, रिटायर्ड हुए थे। रिटायर होने के बाद में इतनी मजबूरी हो गई, इतनी मजबूरी हो गई, सूदखोरों ने इतना परेशान कर दिया उन्हें कि 7 बेटियों का प्यार भूल करके उन्होंने हमेशा हमेशा के लिए मौत को गले लगा लिया। अपने पीछे 7 बेटियों को छोड़कर गए रामगोपाल मेवाड़े जी। आप सोचिए सर, आप सोचिए कि उनका यह कहना था कि 30,000 रुपए की 10 गुना ज्यादा कीमत दे चुका हूं मैं सूदखोरों को, यानी कि लगभग 3 लाख रुपए ब्याज दे चुका हूं, उसके बाद भी मुझसे अभी भी परेशान करते हैं, इतना परेशान करते हैं, इतना परेशान करते हैं कि भाई जितनी भी मेरी जो पेंशन है वो ब्याज भरने में ही चली जाती है, और 30,000 रुपए का ब्याज। आप सोचिए, 30,000 रुपए उधार लिए ब्लैंक चेक पर साइन करके, सूदखोर उन्हें इतना परेशान करते, पेंशन आते ही उनके खाते में ट्रांसफर करवा लेते थे। आदमी जाए तो जाए कहां पर। आप सोचिए कि ये कहानी केवल रामगोपाल मेवाड़े जी की नहीं है, ये कहानी राजगढ़ जिले में आजकल ज्यादातर घरों की है ही, क्योंकि ये जो ब्याज का जो चंगुल है ना, इसमें अगर एक बार कोई फंस गया बॉस, इसमें एक बार अगर कोई फंस गया तो निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है, और प्रशासन को इसमें सख्त होना ही पड़ेगा। ये सूदखोर जो जन्म लेते हैं, 10-10% का ब्याज लेते हैं और लोगों को इतना परेशान कर देते हैं, जलील कर देते हैं कि उनको अंत में कुछ नहीं सूझता है मौत के अलावा। आप सोचिए सर कि 30,000 रुपए की कहानी है ये। 30,000 रुपए की कीमत इतनी हो गई कि जान देना पड़ी उस व्यक्ति को। और राजगढ़ वासियों, मैं ये नहीं कहूंगा कि कौन व्यक्ति थे वो कौन नहीं थे, लेकिन जो भी सूदखोर थे भाई, 7 बेटियों के पिता को छोड़कर वो आदमी हमेशा के लिए मर गया यार। और ये, ये केवल एक व्यक्ति की कहानी नहीं है। ये वीडियो मैं इसलिए नहीं बना रहा हूं कि एक व्यक्ति की कहानी है, ये राजगढ़ में हर एक उस व्यक्ति की कहानी है जिसने ब्याज पर पैसा ले रखा है और जो सूदखोरों से परेशान है। उसमें से हो सकता है कि कई, हो सकता है आपके परिवार वाले भी हों, हो सकता है आपके परिवार का कोई सदस्य हो जो अंदर ही अंदर पैसा लेकर के घुट रहा हो और ब्याज चुकाने में उसको परेशानी हो रही हो।
तो भाई अंदर ही अंदर घुटने से कुछ नहीं होगा, फांसी का फंदा लगाकर जान देने से कुछ नहीं होगा, और पुलिस को इनकी मदद करनी होगी सर, ऐसे लोगों की मदद पुलिस को करनी होगी। ब्यावरा पुलिस ने हालांकि कहा है कि हमें कल व्हाट्सएप पर जानकारी मिली थी इसके बारे में और हम तुरंत वहां पर घर पर पहुंचे थे मदद के लिए, लेकिन उसके बाद पता चला कि वो वहां पर घर पर मिले ही नहीं राम गोपाल जी, और वो यहाँ वहां पर नहीं मिले तो फिर हमने सोचा कि कहीं पर गए होंगे, लेकिन सुबह खबर मिली कि अजनार नदी का जो पुल है उसके नीचे फांसी के फंदे पर एक युवक की जो है लाश लटक रही है। पता चला कि वो राम गोपाल जी की ही थी और वहां पर एक सुसाइड नोट मिला। उस नोट में ये लिखा था सर कि मैं परेशान हो चुका हूं पैसा दे देकर, परेशान हो चुका हूं और मेरे बाद मेरे घर वालों को परेशान मत करना। आप सोचिए ऐसे कितने राम गोपाल जी होंगे जो सूदखोरों से परेशान होंगे। राम गोपाल जी एक एग्जाम्पल दिया है मैंने, ये बहुत बेकार है। ये जो सूदखोरों वाली जो, इसको तो नकेल कसनी पड़ेगी। राजगढ़ के जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, जो प्रशासन है, पुलिस प्रशासन है, ये सूदखोरी वाली जो स्कीम है इस पर तो नकेल कसनी पड़ेगी, क्योंकि ये बहुत चल रहा है राजगढ़ में। इतना चल रहा है कि पूर्व में भी बहुत सारी घटनाएं हुई है इससे रिलेटेड। लेकिन आप सोचिए कि वो सात बेटी के पिता थे और शिक्षक थे पैसे से, जिस व्यक्ति ने जिंदगी भर जिंदगी भर शिक्षा दी हो, जिस व्यक्ति ने जिंदगी भर पढ़ाया हो बच्चों को, सुमार्ग पर चलने की जो राह दिखाई हो, आत्मबल हजारों बच्चों का उन्होंने बढ़ाया होगा, तो आप सोचिए वो व्यक्ति इतना विवश हो गया कि अपनी जान देना पड़ गई। 30,000 रुपये उधार लिए, ब्लैंक चेक पर साइन देकर साइन कर दिए थे और उसी के चलते वो ब्याज दे देकर परेशान हो गया व्यक्ति। 7 से 8 लोगों का इसमें नाम है कुछ। लेकिन राजगढ़ वासियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, इतना शेयर कीजिएगा कि प्रशासनिक अधिकारियों के कानों में जू रहेंगे और इस पर नकेल कसे। जो सूदखोरी से जो परेशानी हो रही है लोगों को, उस पर नकेल कसी जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा।